हेलो फ्रेंड्स, भारत सरकार के कौशल्य विकास रोजगार एवं उद्योजकता संस्थान के तहत भारत में बहुत सारी ITI कार्यरत है। इन सभी ITI में हर साल एआईटीटी यानी ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट मतलब अखिल भारतीय व्यवसाय परीक्षाएं कंडक्ट की जाती है। इस साल यह परीक्षा सीबीटी पैटर्न से होने वाली है। एनसीवीटी द्वारा होने वाली यह परीक्षा 5 जनवरी से शुरू हो चुकी है। डीजीटी नई दिल्ली इनकी ओर से CBT EXAM की सारी जानकारी यानी गाइडलाइंस इंस्ट्रक्शंस इस वीडियो द्वारा हम लेंगे। सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। ITI की एग्जाम इस बार इंटरनेट के सहयोग से ऑनलाइन पैटर्न द्वारा कंप्यूटर से होने वाली है। ITI के सभी ट्रेड्स के स्टूडेंट्स की एनसीवीटी द्वारा होने वाली थियरी, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स और वर्कशॉप कैलकुलेशंस इन तीन विषयों की परीक्षा ऑनलाइन होने की वजह से आज हम इस CBT EXAM की पूरी जानकारी लेंगे। CBT EXAM शुरू होने से पहले ट्रेनीज यानी ITI के स्टूडेंट्स ने यहाँ पर लेफ्ट साइड में दिखाई गई सभी सूचनाएं समझना जरूरी है। इस CBT EXAM के लिए आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड टाइप करके लॉगिन करना है। उस टाइम आपके एग्जाम हॉल में होने वाले इन्विजिलेटर की सहायता आप ले सकते हैं। एग्जाम का पासवर्ड आपको उसी वक्त दिया जाएगा। एग्जाम शुरू होने के 30 मिनट पहले आपको एग्जाम सेंटर में जाना ज़रूरी है। यहाँ पर एग्जाम शुरू करने से पहले आपको click click here to view exam instructions इस टैब को क्लिक करके CBT EXAM की पूरी जानकारी यानी गाइडलाइंस आप ले सकते हैं। पूरी जानकारी लेने के बाद क्लोज बटन पे क्लिक करना है। इसी प्रकार से सभी सूचनाएं पढ़ने के बाद और ठीक तरह से लॉगिन होने के बाद आपको आपके प्रोफाइल डिटेल्स की पूरी इन्फॉर्मेशन दिखाई देगी। इसमें आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, जन्म तारीख, ट्रेड का नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर, एग्जाम सेंटर का नाम आदि इन्फॉर्मेशन दिखेगी। आपके प्रोफाइल की सभी इन्फॉर्मेशन एक्यूरेट है कि नहीं, यह आपको चेक करना ज़रूरी है। CBT EXAM ये टाइम बेस्ड होने की वजह से एग्जाम में दिए जाने वाले प्रश्नों की संख्या अनुसार एग्जाम का टाइम नियोजित किया गया है। यहाँ पर सबसे पहले नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड यानी बिगर अभियांत्रिकी व्यवसाय के एग्जाम के लिए टोटल सात प्रश्न होंगे। इनमें से 40 प्रश्न ट्रेड थियरी के लिए और बाकी के 20 प्रश्न एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के लिए होंगे। इस एग्जाम के लिए 135 मिनट्स यानी दो घंटे 15 मिनट इतना टाइम समय दिया जाएगा। इसी प्रकार इंजीनियरिंग ट्रेड यानी अभियांत्रिकी व्यवसाय के लिए यह CBT EXAM 80 प्रश्नों की होंगी। इनमें से 40 प्रश्न ट्रेड थियरी के लिए, 20 प्रश्न एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के लिए और बाकी 20 प्रश्न वर्कशॉप कैलकुलेशंस के लिए होंगे। इस एग्जाम के लिए 180 मिनट्स यानी तीन घंटे का समय दिया जाएगा। इसी प्रकार नॉन इंजीनियरिंग और इंजीनियरिंग दोनों व्यवसाय के एग्जाम का समय आप ठीक से समझ लें।
मैंने पहले ही बताया है कि आप अपना प्रोफाइल ठीक से चेक कर ले। यहाँ पर इन्विजिलेटर की सहायता से एग्जाम पासकोड मिलने के बाद आपको एग्जाम पासकोड ठीक से टाइप करना है। उसके बाद I have verified my profile पे क्लिक करके आप स्टार्ट एग्जाम इस बटन को प्रेस करते ही आपकी CBT EXAM शुरू हो जाएगी। एक बार CBT EXAM स्टार्ट्स हो गई तो आप उसे स्टॉप या स्किप नहीं कर सकते। पूरी एग्जाम में एक भी ब्रेक नहीं होगा, यानी एग्जाम स्टार्ट्स होते ही दिए गए सभी विषयों की परीक्षा आपको दिए गए टाइम में पूरी करनी होंगी। एग्जाम खत्म होने तक आप एग्जाम सेंटर से बाहर नहीं जा सकते, ये कृपया आप ठीक से समझ लें। एग्जाम का समय पूरा होते ही आपकी एग्जाम अपने आप सबमिट हो जाएगी और अगर आपके क्वेश्चंस पूरे सॉल्व हो चुके हों तो आप समय से पहले 30 मिनट तक एग्जाम सबमिट कर सकते हैं। इस एग्जाम में पूछे गए सवालों के जवाब आप ठीक से उचित पर्याय चुनकर दे सकते हैं। यहाँ पर आपने सॉल्व किए हुए प्रश्नों की संख्या आपके राइट साइड में दिखेगी। अगला प्रश्न देखने के लिए नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और पिछला प्रश्न चेक करने के लिए प्रीवियस बटन पर क्लिक करना है। इस प्रकार आप प्रश्नों के आगे या पीछे जा सकते हैं। जिन प्रश्नों में कंफ्यूजन है या फिर जिन प्रश्नों के उत्तर आपको कंफर्म नहीं हो पा रहे, उन पर प्रश्नों को आप फ्लैग दे सकते हैं। इसका मतलब जब आपका उत्तर फाइनलाइज होगा तब वो फ्लैग निकालकर उसे सॉल्व करके उस प्रश्न को आप मार्क भी कर सकते हैं। इसी प्रकार जिन प्रश्नों को फ्लैग दिया है उन्हें ऑरेंज यानी नारंगी रंग दिखेगा। जो प्रश्न आपने सॉल्व किए हैं यानी जो आपने मार्क किए हैं उन्हें ग्रीन यानी हरा रंग दिखेगा। उसी तरह जो प्रश्न आपने सॉल्व नहीं किए उन्हें व्हाइट यानी सफ़ेद रंग दिखेगा। इन रंगों की वजह से आपने कितने प्रश्न सॉल्व किए हैं, कितने प्रश्नों को फ्लैग दिया है और कितने प्रश्नों के उत्तर देना अभी तक बाकी है, ये सब समझ में आपको आ जाएगा। सभी प्रश्न इसी प्रकार रिव्यू करके फाइनल होने के बाद ही आपको सबमिट करना है, ये बात आप ठीक ठीक से समझ लें। यहाँ पर आपको बताया है कि आपने अटेम्प्ट किए किए हुए सभी प्रश्नों के कलर सबमिट करने से पहले आप, आप देख सकते हैं और आपकी इच्छा के अनुसार आप आगे या पीछे के प्रश्नों को जाकर आप फिर से रिव्यू भी कर सकते हैं। सभी सवाल के जवाब देने के बाद ही एग्जाम सबमिट करनी है। सिर्फ आपको यहाँ पर एग्जाम का समय पर ध्यान देना ज़रूरी है। एग्जाम शुरू होने के बाद आप दूसरा इंटरनेट ब्राउज़र खोल नहीं सकते, आप स्क्रीन रिफ्रेश भी नहीं कर सकते और बैक बटन भी यूज़ नहीं कर सकते, नहीं तो आप ऑनलाइन एग्जाम से कभी भी बाहर हो सकते हैं। इस बात पर ध्यान देना अत्यंत ज़रूरी है। इसी प्रकार पूरी नियमों का पालन करके आपको ये सीबीटी के एग्जाम सक्सेसफुली सबमिट करना है।
अभी तक मैंने आप सभी को CBT EXAM की जानकारी दी है। इस इंफॉर्मेशन की गाइडलाइंस इंस्ट्रक्शंस पीडीएफ नीचे दिए गए वेब लिंक पर आपसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको गूगल सर्च के यहाँ पर निमी ऑनलाइन एडमिशन AITT ऐसे टाइप करना है। उसके बाद आने वाली जो पहली लिंक है यानी DGT all India trade computer based test 2020 mock test को क्लिक करना है। आपका सीबीटी पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर राइट साइड में नीचे आपको AITT CBT के स्टूडेंट्स के लिए गाइडलाइन संबंधित तीन लिंक्स दिखेगी। इनमें से गाइडलाइंस फॉर कैंडिडेट्स के लिंक को आपको क्लिक करना है। ऐसा करते ही CBT EXAM के बारे की सभी मार्गदर्शक सूचनाओं की पीडीएफ फाइल आपको दिखाई देगी। यह फाइल आप डाउनलोड करके उसकी प्रिंट निकाल सकते हैं। इस फाइल में हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में सभी जानकारी ठीक से बताई है। इससे सभी जानकारी लेते ही CBT EXAM के सभी सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। इसी प्रकार CBT EXAM आपको इन सभी नियमों का पालन करते हुए दिखाई देगी। मुझे एक बात बताना ज़रूरी है कि CBT EXAM के वक्त आप अपना mobile phone, digital watch, smart watch, Bluetooth device, earphone, microphone, pager, health band आदि कम्युनिकेशन डिवाइसेस का यूज़ नहीं कर सकते। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से एग्ज़ाम के समय सबने मास्क पहनना अनिवार्य है। It is compulsory to wear a mask during exam. मुझे आशा है कि इस वीडियो के द्वारा आपको CBT EXAM की सभी जानकारी मिली होगी। इस परीक्षा के लिए मेरी ओर से आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। All the best for your CBT exam. Thank you very much. Myself Mrs. Swati Amit Javheri, Craft Instructor COPA, Government ITI Ghodegaon, District Pune.